कहते हैं कि प्यार बड़ा ही खूपसूरत एहसास है और इस प्यार में काफी ताकत भी है मगर जब प्यार में दरार आ जाए तो क्या हलो फ्रेंज मैं हूँ आपकी होस्ट नैंसी और आप सभी का मैं स्वागत करती हूँ आज खास प्रोग्राम में जिस प्यार महबत की बाते हम यहाँ पर कर रहे हैं उसी प्यार भरे जोड़े की बात हम यहाँ करने जा रहे हैं दरसल हम यहाँ पर बात कर रहे हैं मलाइका और अर्जुन को लेकर मलाइका और अर्जुन बॉलिवट का एक ऐसा कपल बन चुके हैं जो हर वक्त अपनी जोड़ी को लेकर सुर्खियां बटोरता है अब ऐसे में हाल ही में मलाइका अर्जुन को देखा गया सोखो हाउस मगर यहाँ पर मलाइका अर्जुन अलग-अलग दिखे इग्नोर करते दिखे तो ना जाने ऐसा लग रहा है कि अर्जुन की फैमिली यानी की बहन अंशुला बोनी के खातिर क्या उन्होंने मलाइका से दूरी बना ली अब देखेंगे आप हमारे इस प्रोक्राम में किस तरहां देखे हमारे ये खास प्रोक्राम बॉलिवड में फिटनेस क्वीन के तौर पर जाने जाने वाली मलाइका अरोडा जो अकसर ही खबरों में चाही रहती हैं नीचे हाली में मलाइका चाही हुई है इन दिनों अर्जन संध अपने रिष्टे को लेकर जहां पर अर्जन और मलाइका के नए नए फ्यार को मीडिया के कैमरों में देखा जा रहा है और ये तो हर कोई जानता है कि ये दोनों एक तूचे कोट डेट कर रहे हैं भले ही कितना भी मीडिया के कैमरों से चुपा ले मगर कैमरा हर एक छीन से एक लेता है और देखा भी गया है कि खुलन खुलना सोशल मीडिया पर तस्वीरों पर कवेंट करना न्यू ये फार्थी सेलिब्रेट करना हर जगा साथ होना इनके प्यार की बच्च्पूती को च चलकाते दिखा मगर हाली में कुछ ऐसा देखा गया जिसे मानों ऐसा लग रहा है कि मलाइका और अर्जन के रिष्टे में अब गरार पड़ चुकी है दरसल हाली में मलाइका और अर्जन को देखा गया सोपोग हाउस में जहां पर मलाइका भी पहुंची थी करिश्मा भी अमरता भी पहुंची थी तो पहुंचे थे अर्जन कपूर भी मगर यहां पर जो मंजर देखा गया उसे देखने के बाद तो यहीं लगा कि अर्जन और मलाइका अब तूरी बना रहे हैं हाला कि यह तूरी सिर्फ मीडिया के सामने बनाई जा रही है या पिर सच में आप इस वीडियो में अब देखेंगे किस तरहां से अर्जन कपूर पहले अकेले ही जाते दिखाई दिये सोहो हाउस के अंदर जब मलाइका पहुंची तो मलाइका अकेली ही वहा निकलती भी देखी गई सब्स्सेफ चना भी अर्जन कर्व खेंगे का समय ममासि और को सानी मिड्यारा गमी जाओ सिर्फ काीकंची तो मुष्ट हाला कि मीडिया के सामने तो अब कुछ छुपा नहीं है जो अपने प्यार को ये दोनों छुपा रहे हैं जहाँ पर न्यू येर पार्टी के दोरान इन दोनों को साथ देखा गया था तो ऐसे में अब क्या हो गया जिसे लेकर ये दोनों अपने प्यार को छुपा रहे हैं यहाँ पर कही न कही साफ स्तौर पर देखा गया कि अर्जुन अकेली अपने कार में गए और मलाइका अकेली अपनी कार में जाती देखी आपको जान के हिरानी होगी कि अर्जुन कपूर की फैमिली भी मलाइका और अर्जुन के रिष्टे से नाखुश है अर्जुन कपूर की बहन अंशुला और उनके पिता बोनी कपूर नहीं चाहते कि अर्जुन मलाई का संग शाथी करे हाला कि बोनी कपूर के मना करने के बावजूत भी अर्जुन अपने प्यार को आगे बढाते दिखे अपने प्यार के लिए स्टांड लेते दिखे मगर अब जो दूरियां देखी जा रही है वो इस बात का सबूत है कि बहन अंशुला के खातर हो सकता है कि अर्जुन ने मलाइका से दूरी बना ली हो कैर ये तो आने वाला वक्त बताएगा ही कि सच में इन दोनों ने आपस में दूरियां बना ली है या फिर्ज क्या ये श्रादी के बंधन में बढ़ेंगे पलाल आप देखिए इस वीडियो में किस तरहां से यहां पर अर्जुन ने मलाइका अलग-अलग होते दिखे में अर्जुन पर अर्जुन अजुन पर अने बादी कर्या चेप। अलाओ, छालओ, टूराओ, पिचरे माते हैं, आथ हाथ दो पुछे ने मादेब आथ दो दो, हादे बचले को आधे ने समय. कि अपड़ने खडाई और लाका थे अजिए कान कान खो नो अरुपने काना स्थारु उज बेंदेगन के सब्सक्राइब खरेड़ने शतर समय और करेंद तो जा ऑजिए क्यों की एक नहीं इस दूपने खंद मेंदिएक करें खंद मुद में आजिए बोलिवज आक्टरिज मलाइका अरोडा जो अक्सर ही खबरोप नाश्राइटाए हाल ही में मलाइका को स्पोट किया गया सोहो हाउस जहां पर भुडापे में मलाइका जल्वों को बिखेड़ती दी इतना ही नहीं कार में बैठते ही मलाइका का खास अंदाग सामने आया क्या कुछ रहा खास देखिए हमारे इस वीडियो में सो वेल फ्रेंज आपने देखा ये खास प्रोक्राम और यकीनन आप यहीं सोच रहे होगे कि क्या ये दिखावा तो नहीं या सच में दूरियां पड़ चुकी हैं दरसल आपको बता देए कि अर्जुन की फैमिली उनकी बेहन अंचुला नहीं चाहती हैं कि भाई अर्जुन और मलाइका की शादी हो बोनी कपूर तो शुरू से ही खिलाफ थे इस रिष्टे को लेकर तो ऐसे में जहां पर खिलाफ का सिस्टम चल रहा था तो ऐसे में अब दूरियों का दिखना क्या सच में ये दूरियां हैं अब यकीनन देखना होगा कि मीडिया के सामने जा खुलम खुला इश्क फरमाते थे अर्जुन मलाइका तो क्या अब दूर हो चुके हैं या फिर शादी के बंदन में बंद के ये धमाका देंगे फुला लाज के इस प्रोक्राम में बस इतना ही और आप हुमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद